नमस्कार दोस्तों, हमारे ओनली Ayurved डॉट कॉम के आज के इस वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे हम आपके लिए एक नई समस्या का समाधान लेकर के आए हैं जो कि हमारे स्वास्थ्य से संबंधित है। दोस्तों, शुरू करने से पहले जल्दी से आपसे एक बार आग्रह करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, ताकि आपको नए नए अपडेट्स मिलते रहें और आपके जो मित्रगण हैं वो भी इससे अवगत रहें। दोस्तों, आज की जो प्रॉब्लम हम लेकर के आए हैं वो है लो blood pressure, जिसे कि low BP कहते हैं। तो जैसे कि दोस्तों, एक नॉर्मल बीपी से अगर हमारा blood pressure लो हो जाता है तो उसको लो low BP कहते हैं, और अगर उससे तेज़ हमारी हृदय की गति हो जाती है तो हाई बीपी कहते हैं। दोनों ही स्थितियां बराबर ही खतरनाक हैं दोस्तों, दोनों में से किसी को भी हल्के में नहीं लेना चाहिए, और अगर ऐसी कोई दिक्कत आ गई है तो तुरंत इसका जो है कोई मेडिकल सॉल्यूशन आपको ढूंढना चाहिए। तो दोस्तों, low BP आज हम डिस्कस करने वाले हैं। low BP के क्या-क्या नुकसान है, ये क्यों होता है, और इसके लिए हम, हमने Ayurved में, Ayurved ने हमें क्या इसके नुस्खे बताए हैं, क्या इसके समाधान बताए हैं, वो भी डिस्कस करते हैं। आइए दोस्तों देख लेते हैं। दोस्तों, low BP किसे कहते हैं? low BP जब blood pressure 90 से कम हो जाता है इसको low BP कहा जाता है, और इससे low BP की वजह से शरीर के और अंग भी प्रभावित होते हैं। अगर आप नमक का पानी ले लेते हैं तुरंत ही तो उससे blood pressure सामान्य हो जाता है। मतलब कि नमक क्योंकि बीपी को तेज करता है, तो आपका बीपी अगर लो है तो नमक का पानी लेने से थोड़ा blood pressure थोड़ा बढ़ जाता है और सामान्य के रेंज में आ जाता है। दोस्तों, कैफीन के अलावा लेमन जूस, किशमिश, तुलसी भी इसमें फायदेमंद होते हैं। दोस्तों, अगर शरीर को स्वस्थ रखना है तो दिल का स्वस्थ होना जरूरी है, और दिल का स्वस्थ होना उसके जो उसकी गति है, रक्तचाप है, उससे पता लगता है कि दिल कितना स्वस्थ है। उच्च रक्त रक्तचाप भी नुकसानदायक है दोस्तों, और निम्न रक्तचाप भी नुकसानदायक है। सामान्यतः blood pressure जो है 120/80 होता है। यदि ये प्रेशर, blood pressure 90 से कम हो जाए तो उसे लो blood pressure कहा जाता है। तो ऐसे में शरीर में ब्लड का दबाव कम होने से आवश्यक अंगों तक पूरा ब्लड नहीं पहुंच पाता है, जिससे कि उनके कार्य में, कार्य करने में बाधा पहुंचती है। ऐसे में दिल, किडनी, फेफड़े और दिमाग आंशिक रूप, आंशिक रूप से या पूरी तरह काम करना बंद कर सकते हैं। तो लो blood pressure की समस्या का तुरंत ही समाधान होना चाहिए, और ये जरूरी है कि आप इसको तुरंत अपने किसी मेडिकल एडवाइजर से चेक करा लें। दोस्तों, low BP में किशमिश के भी अपने ही फायदे हैं। किशमिश को पारंपरिक आयुर्वेदिक दवा के रूप में देखा जाता है। तो low BP होने पर किशमिश खाना बहुत फायदेमंद होता है। रात में 30 से 40 किशमिश भिगो के रख दें और सुबह खाली पेट इनका सेवन करें।
जिस पानी में किशमिश को भिगोया गया था, आप उसका वो पानी पी भी सकते हैं। महीने में अगर आप ऐसा एक बार भी कर एक बार भी कर लेते हैं, तब भी आपको ये फ़ायदेमंद होगा। दूध में चार पाँच चार पाँच बादाम मिलाकर पंद्रह बीस मूंगफली और दस से पंद्रह किशमिश भी मिलाकर ले सकते हैं। तुलसी कम होते blood pressure को सामान्य करने में काफ़ी मददगार साबित होती है। इसमें विटामिन सी, पोटेशियम, मैग्नीशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं जो दिमाग को संतुलित करते हैं और तनाव को भी दूर करते हैं। दोस्तों, जूस में 10-15 पत्तियाँ तुलसी की डाल दें, एक चम्मच शहद डाल दें और रोजाना खाली पेट इसका सेवन करें, आपको इसमें लाभ होगा। दोस्तों, लेमन जूस भी इसमें काफ़ी लाभदायक पाया गया है। लेमन जूस उच्च रक्तचाप में काफ़ी फायदेमंद होता है, लेकिन निम्न रक्तचाप में भी बराबर ही फायदेमंद है। जब डिहाइड्रेशन की समस्या हो तो यह बहुत उपयोगी होता है और कई बार लेमन जूस में हल्का सा नमक और चीनी डालकर पिया जा सकता है। इससे शरीर को एनर्जी मिलती है और साथ ही लीवर भी सही काम करता है। तो दोस्तों, तो आपने देखा कि low BP भी एक घातक बीमारी है या एक घातक अवस्था है। तो इससे आपने कैसे डील करना है, कैसे टैकल करना है, आपको कुछ नुस्खे बताए गए हैं। बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं दोस्तों, जैसे कि मूंगफली हो गई, नींबू का रस हो गया, या फिर कॉफ़ी हो गई, चाय हो गई, या इस तरह की चीज़ें हैं जो कि हमारे पास घर में अवेलेबल होती हैं, तो आप स्वयं ही खुद ही इसका इलाज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर ज़रूरत है तो हम ये कहेंगे, अगर डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है तो आप बेशक जाएँ, उसमें कोई आपको लापरवाही नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर ये चीज़ें आप करते रहें तो आपको निश्चित रूप से ऐसी कोई समस्या होगी ही नहीं। तो दोस्तों, एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाएं, अच्छा खान पान रखें, एक्सरसाइज करें, इस तरह की चीज़ें अगर आप अपने जीवन में इनको इंटीग्रेट करते हैं तो निश्चित रूप से आपको इस तरह की दिक्कतें कभी आएंगी ही नहीं। तो दोस्तों, आप हेल्दी बने रहें, इसी दुआ के साथ आज का वीडियो के समापन करना चाहते हैं। और दोस्तों, हमें लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों।